बिहार की सियासत में आईएस अधिकारी पर लगे आरोपों के बाद अब बड़ी खबर जो निकल के सामने आ रही है वो हम आपको बता रहे हैं आईएस अधिकारी और पुर्व विधायक के ऊपर अब मुकदमा दर्ज करने का जो आदेश हुआ था उस पर पुलिस ने एक्सन लिया है हमारे वरिश स्वयोगी ससी भूसन हमारे साथ है इन से समझते हैं कि पूरा मामला क्या था और किनके आरोपों के बाद या बड़ी करवाई की गई है ससी दगे एक महिला वकील ने 2020 में सबसे पहले आरोप लगाया कि बिहार के अंदर जो आईएस अधिकारी हैं संजीव हंस और पुर्व विधायक गुलाब यादो इन दोनों ने उनके साथ दुसकर्म किया और इस मामले को ले करके जब महिला वकील सामने आई थी तो संसर न लगा रही थी उन आरोपों के ऊपर करवाई होना बहुत मुस्किल था लेकिन मामला कोर्ट में पहुंचा और आखिरकार कोर्ट के ही निर्देश पे इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर में बता रहें गने समराट वो ये है कि गुलाब यादो जो पूर विधायक हैं और थाने में केस यानि एफायार दर्ज कर लिया गया है कल ही इस मामले में हमने लगातार हर अपडेट दिया है इस मामले से जुड़ा हुआ और कल भी एडी जी से पूछा गया था कि जो आईये सरीकारी हैं संजीव हंस और गुलाब यादो जो पूर विधायक हैं उनके उपर कब केस दर्ज किया जाएगा एडी जी जो है बिहार पुलिस के उन्होंने कहा था कि जल्द ही कोट के निर्दिसानुसार मतलब इस पर एक्षन लिया जाएगा और बीना देरी किये देखिए आज पटना के रूपस पूर थाने में एफायार दर्ज कर ली गई है यानि बड कौन से धाराएं जो है वो लगाई गई है रूपस पूर्थाने में संजीव हंस और गुलाव यादों के खिलाप IPC की धारा 323, 341, 376, 376D, 420 यानि धोकधड़ी का इसके अलावे 313, 120B, 504 और 506, 344 के तहत मामला दर्ज किया गया है इसके अलावे IT Act की धारा 67 के तहत भी केस दर्ज किया गया है ये दो बाते महुत समझनी होंगी गरने समराट पहली बात ये कि जो संजीव हंस हैं जो गुलाव यादों हैं एक तो इनके उपर सीड़े से दुसकर्म का आरोप है और इसी मामले में FIR उनी सेक्शन के तहत दर्ज किया गया है दूसरा जो IT Act की धारा है उसको समझे उसमेरे दर्सकों को यह हम समझाना चाहते है कि जिस धारा संद्सट का इस्तवाल किया गया है इसके तहत असलील वीडियो बनाने का मामला भी इन दोनों के ऊपर FIR में मैंसन किया गया है और यही वज़ह है कि IT Act की धारा संद्सट जो है वो लगाई गया है औ तो मुश्किले इनकी जो हैं वो बढ़ गई हैं भले ही एक सत्ता के गलियारे मेरे सुखदार रहे हूं दूसरे प्रसासनी खलके में वेहत मजबूत अधिकारी माने जाते हैं कई सारे बिजली बोर्ट से लेकर के कई तमाम महतोपुन पदों पे हैं लेकिन संजीव हंस इस व आखिरकार रूपसपुर ठाने में पटना के अंदर केस एफायार दर्ज किया है पुलिस ने सची तो का सकते कि जो महिला जो महिला वकील है लंबी लड़ाई जो लड़ रही थी पिछले कई सालों से पटना के हर ठाने में हर बड़े दरवाजे पुरोन दस्तक दिया अपन एक्सन करना होगा अब तक तो रसूक का इस्तमाल करके ये लोग बस्ते रहे थे और पीडिता ने आरोप क्या लगाया है इस बात को जरा समझीए जो आरोप है पीडिता की तरब से वो लगाया गया है कि बिहार में महिला आयोग की सदस्य बनाने के लिए मेरा यौन उत्प दुसकर्म किया गया और बार-बार उसका वीडियो बनाया गया और वीडियो के अधार पर ही ब्लेक मेलिंग की गई और बार-बार उसको साथ में सोने के लिए मजबूर किया गया इतना ही नहीं संजीव हंस के उपर भी पीडिता ने आरोप लगाया है कि वो भी वहां उत्ते और नसीला परार्थ खिला करके उसका वीडियो बनाया गया और वायरल करने की धंकी दे करके कई दफे होटलों में बुलाया गया तो ये बड़े संसनी खेज आरूप थे जो 2021 में सबसे पहले पीडिता ने लगाये थे और अब तक पीडिता कई दफे सामने आ करके इन आरोपों को देहरा चुकी थी इस मामले में बहुत कोई एक्सन नहीं दिख रहा था लेकिन जब पीडिता कोट के पास पहुँची और कोट से ये आदेश आया कि इन दोनों के खिलाफ एफायार दर्ज किया जाए तो अब संजीव हंस के खिलाफ और जो गुलाब यादों ह संजीव हंस जो सरकार के बहुत चहेते अधिकारी माने जाते हैं अब उनके उपर क्या आगे एक्सन सरकार लेती है वहां नजले टिकी होंगी गुलाब यादो फिलहाल आरजेटी में नहीं है पुरू बिरायक हैं लेकिन उनकी मुस्कीले भी बढ़ी है साथ में गनेस तब त millennials दीर अगिएं अच हैं अगें फिलहाल पुरूंति के पाले में फियार दर्ज करना और उसकी जांच को आगे बढ़ाना तो अब जो प्रक्रिया होगी जाच की वो शुरू होने वाली है और मुस्किले बढ़ने वाली है पीडिता को पहली सफलता की सीड़ी ये कह सकते हैं कि इन डोनों रसुकदारों के खिलाब कम से कम F.I.R. दर्ज कराने में वो अब सफल रही है तो ये बड़ी खबर अमारे वरिश्योगी ससीबुसन बता रहे थे कि बिहार की सियासत में दो बड़े रसुकदार जो एक पॉल्टीशियन है और दूसरे एक बड़े अधिकारी है उनकी मुस्किले अब बढ़ गई है झाल